से जहां होट स्पाटोंगे वहां मेुट किiseenoknahm यह होगा टी दोर खाने की विश्था डीजिव आगर कुक्ट फूट भी पहुंचाये जाएगा दूर्ष पहुंचाये जाएगा और डू' टूडओर वहां पर जो harm किरादाका दुगान और मैडिशन कुरा देभिंडन कुट बता दी कि एक जिले के होट स्पॉट कितने हैं और ठाने कितने हैं कि वह उन एरियाज में लिमिटेड एरियाज पर है अगर वहां एसेंशल सर्विस में जुड़ेवे लोग होंगे डॉक्टर होंगे तो उनके लिए विशेश वैस्ता करी जाएगी एक चीज जरूर बता दे मासक पहना अनिवार कर दिया गया यदि आपने से कुछ लोग मासक नहीं पहने तो मासक जरूर पहन लीजेगा और मास्क न पहनने पर कारवाई भी हो सकती है ये भी ध्यान रखेत आपके इनको उनको हम intensive lockdown में लाएगा उसका reason ये है कि किसी तरह का infection spread ना हो उसको properly content किया जा सके इसके लिए कुछ विवस्थाएं की गई है और वो विवस्था ये है कि सबसे पहले वहाँ का sanitation विशेश रूप से improve करना तो उसमें उस area को pardon करकर के वहाँ पर जितना फायर सर्विस की गाड़ियां भी इस काम में लगाए गई हैं उनको लगा करके एक extensive sanitation ड्राइब चलाए जाएगा वहाँ पर lockdown को 100% लागू किया जाना है जो pass civilian issues है उन passes को भी इस थबिद किया जाएगा इस अवधि में इस अवधि में extended और intensive lockdown हम लागू कर रहा है जो supplies का बिंदू पैदा हो रहा है वो यह है कि वहाँ पर जो लोग उन areas में रह रह रहे हैं वहाँ पर civil supplies department medical supplies को door step पर मोहिया कराएगा यानि बाहर लोग आ करके दुकानों पर खरीदारी नहीं करेंगे अन्ट की गईगा भाइफिम इजनें फासले पर है अन लोगों से जो जहांपर पहले इस तरहे के लोग का रहाना पसह चला है जहांपयों लोग रहे हैं उनकी प्रिवार कैmos रहे हैं इस से उसको आइडिजिटिफाइब किया है प्राइम व्यवस्था लागू की गई है इन्हांस्ट सेनिटेशन, लोड स्टप सप्लाइज और बैरिकेडिंग अफ द एरिया सो रैट कोई भी किसी तरह का कंटेजियन इस पर होने की कोई संभागना न रहे हैं यह व्यवस्था हमारी है प्राइम प्राइम व्यवस्था लागू